नमस्कार, स्वागत है फार्मर the journalist में। मैं Raushan Kumar सकरा वाजीद के बगाही गांव में हैं। आज हमारे साथ हर्ष रंजन उर्फ सोनू जी हैं, जो बिहार में सेब की खेती करते हैं और किस तरीके से सेब की खेती करते हैं और अपने सेब के खेत में किन किन चीज़ों को लगाया है, उन सारी चीज़ों पर विस्तारित बातचीत करेंगे। तो आइए सोनू जी से मिलते हैं। फार्मर the journalist में आपका स्वागत है। आप अपना एक परिचय दे दें।
धन्यवाद। मैं हर्ष रंजन उर्फ सोनू कुमार, गांव बगाही हुआ और मैं बेझा FPO से भी जुड़ा हुआ हूँ। और apple की खेती 2024 से 22 21 में लगाए थे। पिछले साल तक कुछ कम फलन हुआ, लेकिन इस साल अच्छा फलन होने की संभावना है। जो आप देख रहे हैं, मबलिंग भी कराए हैं इसका, ठीक ना। अब इसमें फरवरी से फूल आना शुरू होगा, उसके बाद फल बनना शुरू होगा।
एक चीज़ इसमें काफ़ी जगह बाइंडिंग की गई है, काफ़ी पेड़ों में बांध दी गई है, वो किस लिए?
वो मबलिंग करने आए तो बोले जे वो बांध दीजिएगा ना, जैसे डाल हल्का झुकेगा तो डाल पर फ्रेश धूप लगेगा, इसलिए धूप लगने के लिए उसको बांध दिया गया है।
जी जी। अच्छा, और ये आपने कब किस सीज़न में आपने लगाया था सेब का?
सेब हम 2021 के फरवरी में लगाए थे, 20 फरवरी के आसपास।
अच्छा, क्या इसमें आपने फसल लिया सेब का?
सेब का देखिए, चूँकि वैज्ञानिक ही बताए थे जो तीसरे साल से इसका फलन में लेना है, तो पिछले साल हम वैज्ञानिक को फ़ोन भी किए तो वो बोले जो इस साल फल झड़ने दीजिए, अगले साल से इसका फ्रूटिंग लीजिएगा।
हम्म हम्म हम्म। यानी सेब के सेब में, क्योंकि काफ़ी वो किसान भाई जो बिहार में ख़ासतौर पे apple की खेती के नाम सुनते हैं तो उन्हें लगता है कि शायद बिहार में खेती संभव नहीं है।
जी नहीं तो जी जी।
आप तो खेती कर रहे हैं, तो क्या apple का जो फल था सेब के आकार, मतलब apple के आकार में जो बाहरी के जो हम लोग खाते हैं, कश्मीर का हो या अन्य जगह का जो सेब है, तो उस तरीके से आकार में आए थे?
हाँ, आकार भी बहुत अच्छा आया, कलर भी रेड कलर आया। चूँकि पिछले साल बहुत कम मात्रा में फरा, फल झड़ गया, दवा वगैरह नहीं छीटे, लेकिन इस साल दवा का सही समय पर छिड़काव कर रहे हैं। इस साल पिछले साल से भी अच्छा फल आने का उम्मीद है।
अच्छा, ये आपने आपके खेत में सरसों लगाई गई है, सरसों के साथ साथ मंसूर लगाई गई है, ये क्यों?
हाँ, ये देखिए, ये चूँकि खाली क्षेत्र है, अभी सेब का पौधा छोटा है, जैसे जैसे विकास करेगा इस समय तो खाली क्षेत्र हम सोचे जो ये खाली रहेगा तो इसमें लगा दिए हैं।
जी।
चूँकि ये फरवरी लास्ट ला ये सब कट के हट जाएगा और फरवरी में इसका फूल आना ही शुरू होगा, तो फल बनने से पहले मेरा खेत पूरी तरह खाली हो जाएगा।
अच्छा, सेब के लगाने की आपकी प्रक्रिया क्या रही, क्या विधि होगी?
लगाने की प्रक्रिया तो पौधा तो हमको उद्यान विभाग से मिला और इसमें बताया गया जो 12 से 15 फीट की दूरी पर पौधा लगाया जा सकता है, तो बस उसी दूरी पर गड्ढा खोदवाए, अंदर का मिट्टी निकलवाए, फिर इसमें कंपोस्ट नया मिट्टी डाल के गड्ढा तैयार करके फिर वो पौधा हमको मिला, पौधा लगवाए।
जी जी। क्या इसमें पौधा लगाते समय किसी भी प्रकार की कोई फर्टिलाइज़र या किसी भी प्रकार की कोई दवा का इस्तेमाल आपने किया था क्या?
हाँ, मैं इसमें बर्मी कंपोस्ट हुआ, ठीक ना, NPK हुआ, और ये कीड़ा के लिए आता है वो, उसका भी रिजेंट अल्ट्रा का यूज किए।
अच्छा, तो क्या कितने मतलब पेड़ लगे या मरने की जो पेड़ों की संख्या थी वो क्या उसमें बढ़ोतरी हुई या कमा?
देखिए, पौधा इस बगीचा में लगभग 110 है, ठीक ना। पिछले साल, मैंने पहले साल जो लगाया तो उसमें 30% पौधा मर गया, जो कि पिछले साल फिर हम हरिमल शर्मा के नर्सरी से ये हिमाचल से मंगवाए ऑनलाइन पौधा, और उसको फिर से जोड़ के जहाँ जहाँ पौधा मरा हुआ है देखते होंगे नया नया पेड़ सब है, ठीक ना।
जी।
तो वो सब पिछले साल का जोड़ा हुआ है और मैं अब इसमें जहाँ जितना दूरी पर पेड़ चाहिए यह फुल मेंटेन में है।
उन किसान भाई के लिए कोई संदेश जो खासतौर पे apple की खेती का नाम सुनकर ही पीछे हट जाते हैं बिहार में?
तो उन किसान भाई को यही संदेश देंगे, चूँकि हमारा भी ये पहला सीजन होगा फल का, पिछले साल भी आया था लेकिन पिछले साल दवा उवा का छिड़काव नहीं हुआ, वैज्ञानिक मना कर दिए थे। इस साल छिड़काव हो रहा है, इस साल अच्छा फ्रूटिंग होगा, तो वो आके अगल बगल के हो या थोड़ा दूर के भी हो तो आके देख सकते हैं, देख के अनुभव करके नया खेती कर सकते हैं।
अच्छा, और कोई अन्य संदेश?
अन्य संदेश में देखिए, अगर बेनिफिट होगा तो हम किसान को जोर दे के कहेंगे जो नहीं कीजिए, इसका भी टेस्ट अच्छा है, कलर अच्छा आता है और इसमें आपको फ़ायदा अच्छा मिलेगा।
चलिए, आपका धन्यवाद। आपने देखा हर्ष रंजन जी उर्फ सोनू जी ने पूरे सेब की खेती को लेके बताया कैसे उन्होंने कब से फसल लगाई, कैसे उन्होंने फसल लगाई और उनकी फसल की क्या स्थिति रही। अगर आप भी सेब की खेती करना चाहते हैं तो आप सकरा वाजीद के बगाही गांव में आ सकते हैं और ये सेब के बागान को आप देख सकते हैं और अपनी नई खेती शुरू कर सकते हैं। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।